Hello everyone and welcome to my channel seven star Rasoi. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ sabudana chilla recipe. अगर आप फास्ट के दौरान कुछ डिफरेंट बनाना चाहो तो इसे ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाने के लिए आपको बेसिकली थोड़ी ही चीज़ों की ज़रूरत है। इसके लिए हम पहले एक कप samak लेंगे। लगभग आधा कप हमने sabudana लेना है। अब हम इसे मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। हमने इसे बिल्कुल आटे की तरह बारीक पीस लेना है। हम इसे एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे और हम इसमें ऐड करेंगे ये ग्रेट किए हुए आलू, बारीक कटा हुआ धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें सेंधा नमक डालेंगे। थोड़ी सी हम इसमें रेड चिल्ली डालेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी काली मिर्च। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक बैटर तैयार करेंगे। बैटर तैयार करने के बाद हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। 10 मिनट बाद अब हमने पैन में थोड़ा सा देसी घी लेना है। अब हम थोड़ा सा बैटर डाल के इसे एक चम्मच की मदद से राउंड शेप देंगे। यहाँ पे हमने फ्लेम को मीडियम ही रखना है। हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही पकाएँगे। जब ये एक साइड से पक जाए तो हम इसकी साइड चेंज करेंगे। सेम ऐसे ही हमने इसे दूसरी साइड से भी पकाना है और इसे पकाने में लगभग आपको पाँच मिनट ही लगेंगे। अब हम एक फ्रूट रायता तैयार करेंगे। इसके लिए हमें सबसे पहले दही को अच्छे से छान लेना है। यही एक परफेक्ट वे होता है रायता बनाने का, जिससे इसमें रायते वाला टेक्सचर आ सके, क्योंकि हमें किसी भी रायते को बनाने से पहले एक बार दही को छानना ज़रूर होता है। अब हम इसमें डालेंगे ये अनार के दाने। आप यहाँ पे कोई भी फ्रूट यूज़ कर सकते हो। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग सेंधा नमक। थोड़ी सी हम इसमें रेड चिल्ली डालेंगे और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये फ्रूट रायता तैयार है। अब ये फ्रूट रायता और sabudana चिल्ला रेडी है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो आप चैनल सेवन Star Rasoi को लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.